हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Easy Bankers चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो स्टूडेंट्स बिहार से इंजीनियरिंग करना चाहते हैं उनके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि हम लोग इस वीडियो में बिहार के top college, second top college Bhagalpur college of engineering का रिव्यू देखेंगे। इस कॉलेज में आपको क्या-क्या चीज़ अवेलेबल है, क्या प्लेसमेंट का फैसिलिटीज़ है, वो सारे चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, हम लोग स्टार्ट करते हैं भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको हम लोग शॉर्ट में BCE Bhagalpur के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसका हम लोग अबाउट अस देखेंगे, एकेडमिक देखेंगे, एडमिशन प्रोसेस देखेंगे कि अगर आप BCE Bhagalpur में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको कौन सा एग्जाम देना पड़ेगा, कैसे आपको भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में एडमिशन होगा, वो हम लोग डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, अगर आपका एडमिशन हो जाता है उसके बाद आपको कितना Fees देना पड़ेगा, ठीक है, कितना Fees लगने वाली है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और आपका कौन-कौन सा ब्रांच जो अवेलेबल है भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में, ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे। Campus कैसा है, हॉस्टल अवेलेबल है कि नहीं, कितना हॉस्टल अवेलेबल है ये भी देखेंगे। फैसिलिटी एंड सर्विसेज देखेंगे, अप्रूवल भी देखेंगे कि कौन सी यूनिवर्सिटी से जो है आपका BCE Bhagalpur अभी चल रहा है, और इसका प्लेसमेंट जो रिकॉर्ड है वह भी देखेंगे, देखेंगे कि आपका प्लेसमेंट का पोजीशन जो है क्या चल रहा है अभी BCE Bhagalpur college of engineering का। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं। यहाँ पे आप देखें इसका अबाउट अस कि जो आपका भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग है, ठीक है, वो आपका department of science and technology के अंदर चल रहा है। ठीक है, यहाँ पे आप देखें department of science and technology government of Bihar in the year 1960s। यह जो आपका कॉलेज है वह 1960 में ओपन हुआ था। इससे पहले जो आपका अंडर तिलक मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी के अंडर जो आपका यह कॉलेज चल रहा था पहले, लेकिन उसके बाद जो 2008 में जो है आपका AQ के अंडर जो है वह शिफ्ट हो गया है। मतलब आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी के अंडर जो है आपका भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग जो है वो चल रहा है। ठीक है, यहाँ पे हम लोग देखें तो यहाँ पे आपका बीटेक कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, बहुत सारे जो डिग्री प्रोग्राम इसमें अवेलेबल है। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग है, ECE है, electronics and communication engineering, electrical engineering and mechanical engineering and civil engineering से जो है आप यहाँ से बीटेक कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इसका हम लोग एकेडमिक देखें तो जो आपका एकेडमिक है, admission in the BCE 4 year BTech programs, ठीक है। यह आपका बीसीसी जो कंबाइंड बोर्ड है, Bihar combined entrance competitive examination board, इसके थ्रू जो है आपका बिहार के भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में एडमिशंस होता है, ठीक है। The candidate desires of seeking admission in the BCE are advised to appear in screening and main examination of BCC. The details fill of the BCC available on this prospectus. इस वेबसाइट पे जाके जो आप ऑफिशियल वेबसाइट है आपका बीसीसी बोर्ड का, उसके थ्रू जाकर आप चेक कर सकते हैं कि आप बीसीसी का फॉर्म आता है, ठीक है। ये आपका बीसीसी बीसीई का आपका ऑफिशियल वेबसाइट है B C Bhagalpur dot A C dot in. जब आप गूगल पर सर्च कीजिएगा तो आप भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग का ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाइएगा, ठीक है। हम लोग इसके बाद देख लेते हैं कि आपका एडमिशन प्रोसेस क्या है भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग का, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए, इसमें इसमें एडमिशन लेने के लिए आपको जो आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है वह है आपका जेई मेंस। अगर आप जेई मेंस एग्जामिनेशन में अपीयर हुए हैं, ठीक है, तो आप जो है भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के एडमिशंस के लिए फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। इसके लिए जो आपका एलिजिबिलिटी रखा गया है मिनिमम 45% होना चाहिए आपको ट्वेल्थ में, तो अब जो है आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो Cut Off रहता है जेई मेंस का परसेंटाइल अगर आपके पास 85 प्लस परसेंटाइल है जेई मेंस में, तब आपको जो है BC, BC Bhagalpur college of engineering में एडमिशन हो सकता है, अगर आपके 85 प्लस परसेंटाइल है तो, ठीक है। एक आपका बीसीसी से बोर्ड के थ्रू भी एक फॉर्म फिलअप होता है इंजीनियरिंग एडमिशंस के लिए, उससे भी आपका एडमिशंस होता है। लेकिन पहले जो आपका एडमिशंस होता है वह जेई मेंस के थ्रू होता है, और जेई मेंस के एडमिशंस होने के बाद अगर सीट खाली रह जाता है तो अब आपका जो है बीसीसी के द्वारा जो आपका एडमिशंस लिया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसका Fees, या जब आपका एडमिशंस हो जाएगा कॉलेज में तो आपको कितना Fees लगने वाली है। तो यहाँ पे Fees देखें तो पहला आपका जो एडमिशन फ़ी है वो पच्चीस सौ दस रुपये लगेगा, ठीक है। डेवलपमेंट फ़ी जो आपको लिया जाता है one twenty six hundred per year लिया जाता है, ठीक है। चार साल का आपका कोर्स है तो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ जो आपका पर ईयर लिया जाता है, ठीक है। उसके बाद होता है आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम फ़ी, जो आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम लेती है सिक्स सेमेस्टर वाइज। इसमें देखें तो जो भी general, BC, EBC, EWS category के स्टूडेंट्स होते हैं उनको थर्टी थ्री हंड्रेड रुपीज़ जो है सेमेस्टर फ़ी लगता है। उसके बाद सेवन हंड्रेड रुपीज़ रुपीज़ जो लगता है आपका S C S T category के स्टूडेंट को लगता है, ठीक है। आपको पर सेमेस्टर लगेगा इतना Fees. उसके बाद हम लोग हॉस्टल एंड मेस फ़ी देखें तो जो हॉस्टल एंड मेस फ़ी जो होता है ऑन एंड एवरेज माने तो आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रहता है, जिसमें आपका हॉस्टल एंड मेस जो होता है वह दोनों इंक्लूड होता है, ठीक है। अगर आप सरकारी हॉस्टल्स में ले लेते हैं, आप रहते हैं वहाँ पे जो कॉलेज का है, तो उसमें आपको पच्चीस हज़ार रुपया जो है आपको सिक्स मंथ का लगता है, और आपको उसमें हॉस्टल और मेस जो है वह दोनों अवेलेबल रहेगा, ठीक है।
नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि आपको कौन कौन सा ब्रांच जो है अवेलेबल है भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में। इसमें जो है आप सिविल इंजीनियरिंग से जो है आप यहाँ से बीटेक कर सकते हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच में कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में जो है आप जो है यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद आपका C S C computer science and engineering, इस ब्रांच में भी जो है आप यहाँ BC Bhagalpur college of engineering से जो है आप एडमिशन लेके पढ़ सकते हैं। तो आपको फाइव ब्रांच अवेलेबल है भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में, ठीक है। कैंपस जो है आपका शानदार है, बहुत ही ओल्ड कॉलेज है, बिहार के सेकेंड नंबर में आपका यह कॉलेज आता है, टॉप सेकेंड कॉलेज है। आप आप यहाँ पे देख सकते हैं कैंपस का लुक है यहाँ पे, ठीक है। और आपका जो हॉस्टल अवेलेबल है इसमें बॉयज हॉस्टल जो है आपका इसमें पाँच है और गर्ल्स हॉस्टल जो है आपका दो है, ठीक है। अप्रॉक्स आपका अस्सी परसेंट स्टूडेंट को जो है आपका हॉस्टल जो है अवेलेबल है, बॉयज हॉस्टल आपका पाँच है, गर्ल्स हॉस्टल भी आपका इसमें दो अवेलेबल है। फैसिलिटीज एंड सर्विसेज की बात करें, इसमें आपका कंप्यूटर सेंटर है, सेंट्रल लाइब्रेरी भी अवेलेबल है, हॉस्टल एंड कैंटीन की व्यवस्था है, स्पोर्ट फैसिलिटीज है, मेडिकल फैसिलिटी, गेस्ट हाउस भी अवेलेबल है, जिम का भी व्यवस्था है, बैंक भी है, क्लब भी है, आपका वाईफाई की भी व्यवस्था किया गया है इसमें, लैब का भी व्यवस्था है और आपको स्कॉलरशिप भी मिलती है। जैसे ही आप बिहार के भागलपुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में एडमिशन लेते हैं तो आपको पर ईयर जो है आपका बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप नाम का फॉर्म फिलअप होता है। इसके थ्रू जो है आपको कॉलेज के स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप प्रोवाइड किया जाता है, जिसमें आपका अप्रॉक्स फिफ्टीन थाउजेंड से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड जो है पर ईयर जो है आपका स्कॉलरशिप दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करें अप्रूवल के, तो अप्रूवल जो है आपका ए क्यू के अंदर जो है आपका यूनिवर्सिटी जो है कॉलेज जो आपका चल रहा है आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी पटना के थ्रू, ठीक है, जो आपका ए आई सी टी से अप्रूव्ड है, ठीक है। उसके बाद प्लेसमेंट देखिए तो प्लेसमेंट जो है बहुत ही शानदार रहता है आपको बीसी भागलपुर में, इसमें आपका बहुत सारे कंपनी अवेलेबल है। टीसीएस में स्टूडेंट बहुत सारे स्टूडेंट का प्लेसमेंट हुआ है, टीसीएस हुआ, एचसीएल हुआ, ठीक है, विप्रो, इन्फोसिस हुआ, ठीक है। प्रिज्म आपका सीमेंट जो है इसमें होता है, इन्फोटेक में होता है, पाई इन्फोकॉम है, इसमें आपका प्लेसमेंट होता है। बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेज में पहले आपका प्लेसमेंट नहीं होता था, लेकिन लास्ट थ्री ईयर से जो है आपका प्लेसमेंट का रिकॉर्ड जो है बहुत ही अच्छा हो रहा है, ठीक है। अगर आपको बिहार इंजीनियरिंग कॉलेज से रिलेटेड अगर आप दूसरा कॉलेज का रिव्यू जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको बिहार इंजीनियरिंग एडमिशन से रिलेटेड कोई डाउट है फिर भी आप पूछ सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.